दोस्तों ये एक छोटा सा टॉर्च है जो कि casin pipe से बनाया गया है। पौने इंच पाइप का उपयोग करके इस टॉर्च को बनाया गया है। आप देख लो कितना अच्छा रोशनी कर रहा है। ये काफ़ी अच्छा बड़ा वाला एलईडी का इसमें उपयोग किया गया है। इसके लिए हमें लेना है एक पौने इंच का casin pipe और इसे आपको पाँच इंच में काट लेना है। इसे काटने के लिए हम छोटा आरी का उपयोग करेंगे। ये देखो, इस आरी के ज़रिए इसे काट लेंगे। काफ़ी आसानी से कट जाता है। अब हमें इसे थोड़ा साफ़ कर लेना है क्योंकि कटिंग का डस्ट इस पर लगा हुआ है। इसे ओपन कर लेंगे और ये देखो, इसे अच्छे से देख लेंगे फिट हो रहा है क्या नहीं। अब हमें लेनी है एक एलईडी। ये देखो, ये एलईडी है। ये एक हमें चार्जिंग सॉकेट लेना है और ये एक बैटरी हमने लिया है छोटा साइज़ का, क्योंकि काफ़ी कम जगह है इसमें तो हमें छोटा ही बैटरी लेना पड़ेगा। और एलईडी को हम यहाँ पे सेट करेंगे। एलईडी को फिट करने के लिए हमें सामने की ओर मोड़ना पड़ेगा क्योंकि सामने खुला छोड़ नहीं सकते हैं, तो इसे मोड़ देंगे। इस तरह से कटर की सहायता से इसे काट लेंगे या कैंची की सहायता से भी काट सकते हैं इसे। कैंची से कटेगा नहीं है क्योंकि हैवी प्लास्टिक होती है ये। और इसे इस तरह करके फोल्ड कर देंगे, बाद में इसे थोड़ा फिनिशिंग भी दे देंगे। दोस्तों वीडियो बहुत लंबा ना हो इसके लिए हमने थोड़ा स्पीड बढ़ा दिया है, क्योंकि वीडियो मैंने बिना कट का बनाया है तो मैंने सोचा कि थोड़ा स्पीड बढ़ा देता हूँ, क्योंकि ये वीडियो पंद्रह मिनट का हो रहा था तो मैंने इसका स्पीड लगभग दो गुना कर दी, जिसके कारण ये वीडियो आठ मिनट पे आके रुका है। तो ये सामने की ओर इस तरह करके मोड़ देंगे। ये देखो, बाद में इसे थोड़ा फिनिशिंग कर देंगे। ये हो गया। और हमें सेकेंड साइड भी इसी तरह कट करना है क्योंकि चार्जिंग सॉकेट लगाएंगे एक साइड और एक साइड लगाएंगे एलईडी। दोस्तों मैं अपने वीडियो में काफ़ी कम गैजेट का उपयोग करता हूं ताकि आप देख के आप भी बना सको। इसे आरी की सहायता से थोड़ा स्लिम किया गया, उसके बाद ये मुड़ गया आसानी से और ये इससे इस तरह से मोड़ देंगे। ये देखो, ये अब काफ़ी फिनिशिंग आ चुका है इसमें। अब हमें सबसे पहले इसमें एलईडी फिट करनी है। तो एलईडी फिट करने के लिए कुछ भी नहीं करना है। इसके ऊपर जब सोल्डर, इसके लेग के ऊपर जब सोल्डर रखेंगे गर्म किया हुआ, तो ये अपने आप इसमें इन कर जाएगा। ये इस तरह करके, ये देखो इसमें फिट कर दिया है। ये आसानी से फिट हो गया। अब हमें सबसे पहले बैटरी और ये चार्जिंग सॉकेट को फिट करना है। चार्जिंग सॉकेट फिट करने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा कटिंग करना पड़ेगा।
ये इस तरह करके इसे कट कर लेंगे और यहाँ पे इसे फिट कर देंगे। चार्जिंग सॉकेट प्लास्टिक का ही है और ये हमारा casin भी प्लास्टिक का है, तो यहाँ पे थोड़ा सा इसे हिट कर देंगे ताकि ये हिले डुले ना। और चार्जिंग पिन में ये रेड और ब्लू कलर का वायर किया गया है उपयोग, जिसमें रेड प्लस है और ब्लू माइनस है। तो सबसे पहले बैटरी के प्लस माइनस पे जोड़ लेते हैं, क्योंकि हमें चार्जिंग सॉकेट लगाना ज़रूरी है, क्योंकि चार्ज करने के दौरान ये काम आएगा। अब हमें एलईडी के ऊपर दो वायर जोड़ लेनी है, कुछ भी नहीं करना है, सीधे एलईडी के ऊपर दो वायर जोड़ लेंगे, थोड़ा पेस्ट भी लगा के ताकि सोल्डिंग अच्छे से हो सके। और ये इस पर दो वायर जोड़ लिए, ये देखो इस तरह से जोड़ देना है हमें। ये अच्छे से सोल्डिंग कर लेंगे ताकि हटे ना, टूटे ना फिर से। ये हो गया, दो बड़ा वायर सोल्डिंग इसमें कर दिए ताकि बीच से कट करके स्विच लगाया जा सके। अब हमें बैटरी और चार्जिंग सॉकेट फिट कर लेना है। तो सबसे पहले चार्जिंग सॉकेट को बैटरी के प्लस माइनस के साथ जोड़ लेते हैं और उसके बाद एलईडी का प्लस माइनस भी इसके साथ ही जोड़ लेंगे और बीच में एक वायर में कट लगा के ये इस तरह हो गया। अब हमें एलईडी का कनेक्शन भी इसके ऊपर ही कर लेना है। ये देखो चल रहा है, प्लस माइनस चेक कर लिया और इसे सोल्डिंग कर लिए। प्लस माइनस सोल्डिंग करने के साथ ही ये एलईडी जलना शुरू हो गया। काफ़ी हैवी रोशनी दे रहा है दोस्तों, चूँकि ये मैंने हाफ वाट का ये एलईडी है कि बेहतरीन रोशनी कर रहा है। और ये बैटरी हमने एक ख़राब ब्लूटूथ से निकाला है। अगर आपका ब्लूटूथ का बैटरी ख़राब हो गया है और आप अगर बदलते हो तो वो बैटरी भी उपयोग में ला सकते हो। एलईडी बहुत कम कंज्यूम करता है। इसके ऊपर ये पुश पुल स्विच लगाएंगे। ये push pull button switch market में आसानी से उपलब्ध है। दोस्तों हमने ब्लूटूथ वाटर डैमेज के ऊपर भी वीडियो बनाया है जो कि काफ़ी पसंद किया जा रहा है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देखो। और ब्लूटूथ हेडफोन हेडफोन का सिग्नल रेंज कैसे बढ़ा सकते हो उस पर भी हमने वीडियो बनाया है, तो आप ज़रूर देखो, हमारे चैनल पे उपलब्ध है। अगर आपका हेडफोन का रेंज काफ़ी कम है, यानी यदि पॉकेट में मोबाइल है तो ठीक है, नहीं तो दूर जाने के बाद आवाज़ कट रहा है तो आप उसका रेंज कैसे बढ़ा सकते हो आसानी से देख सकते हो। और ये वायर बीच में कट करके ये स्विच को के ऊपर ही हम वायर को जोड़ देंगे। इसलिए बड़ा तार हमने पहले से जोड़ा था ताकि इस तरह से बीच में स्विचिंग कर सकें। इसका वायर जोड़ने के बाद इस स्विच को casin के ऊपर ही साट देना है, या तो फेविक्विक से या फिर आपके पास यदि ट्विन सेलो टेप हो तो। ये हो गया। सारे वायर को एक साथ कर लेंगे और प्लस माइनस आपस में ना सटे, इसके लिए एक ऊपर से टेप भी दे देते हैं ताकि वायर सब एक जगह जमा रहे। और इसे अच्छे से पुश कर देंगे। ये हो गया। ये देखो, इसे थोड़ा फिनिशिंग देने के लिए सोल्डिंग आयरन की सहायता से इसे इस तरह करके दाग दिए ताकि इधर उधर ना हो। और ये स्विच को भी हमने सोल्डिंग आयरन की सहायता से ही साट दिया है। ये देखो काफ़ी अच्छा रोशनी कर रहा है दोस्तों। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आपको सारे वीडियो हमारे जो भी अपलोड करता हूँ उसका नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।